कहा जाता है कि गुरु भगवान समान होता है लेकिन बिजनौर में एक ऐसी गटना सामने आई है जिस से इस कहवत का महत्वी ही खत्म हो जाएगा जी हाँ बिजनौर में दिन दहाडे स्कूल में घुसकर एक चातर ने प्रिंसिपल को गोली मार दी वो भी महज इसलिए क्योंकि प्रिंसिपल ने चातर का स्कूल से नाम कटवा दिया था यह वारदाज साइ इंटर कॉलेज की है यहाँ कुछ दिन पहले स्कूल में एक जगडा करने की वज़े से दसवी के चातर दिपांशू का प्रिंसिपल साहब ने स्कूल से नाम काट दिया था प्रिंसिपल साहब को क्या पता था? स्कूल से दिपांशू को निकालना उनको भारी पड़ जाएगा आरोपी चातर ने कॉलेज के अंदर घुस कर प्रिंसिपल साहब को ही गोली मार दी गनीमत ये रही कि गोली सीने में न लग कर प्रिंसिपल साहब की कंदे में जा लगी गोली की अवाज सुनकर स्कूल में अफरत अफ्री मच गई अरोपी छात्र वारदात को अंजाम देकर मौके से फरार हो गया हाला कि पुलिस ने अरोपी छात्र के खिलाफ मामला दर्ज कर तलाश शुरू कर दी है वहीं पेडित संजीव कुमार का इलाज CHC में चल रहा है जो फिलाल खत्रे से बाहर है लेकिन हम अपनी स्कूल में आपको ने बलाएंगे तो वह बच्चा आज अपनी मम्मी के साथ आया तो फिर हम ने सबना कर दे कि हम जो है बिलकुल आपको अपनी स्कूल में रखेंगे फिर वह अचानक से फिर दोवारा आया हमने सब्सक्राइब टीची लेने के लिए आया है अपनी मैं अचानक से वह आया और अचानक से वह आया और उसने एकदम से पिस्टल चला लिया वह तो यह था कि मैं एकड़ जुका लिए बढ़ना तो वह फेस पे कर लग जाती या क आने में आरे हैं जो अचानक से वह तो इसको विवाद के तरफे करीवी का दे रिस्टीट कर जाएगा आज सुवेरे यह अपने गार्जिन के साथ आया था और गार्जिन में रिक्वेस्ट की लेकिन अचानक साब में यह बताया कि इसको इसकी जहां चली इसके बाद ही अचानक से अचानक से इसके वह तो इसके वह तो इसके वह तो में पुपिदा और इसें बाराभोग का तबंजा आए और लड़का भाग गया है और मुकंदान थाना से वहरे दर प्रतिया गया है और शक्कान है